आज का जो विषय है वो कांग्रेस की उपज है। आपने देखा कल 26 जनवरी के अवसर पर पद्मा अवार्ड्स दिए गए हैं। अदनान सामी के पद्मश्री को लेकर एक राजनीतिक बखेड़ा खड़ा करने का प्रयास कांग्रेस पार्टी और कुछ तथाकथित कोट अनकोट लिबरल्स कर रहे हैं। बंधुगण, आज हम कांग्रेस के दोहरी नीति को, उसके हिपोक्रेसी को पूरी तरह से एक्सपोज करके रहेंगे। जहां तक पद्मश्री का सवाल है, जब से नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई है, Padma awards has been democratised. बहुत ही लोकतांत्रिक तरीके से साधारण से साधारण लोगों को पद्मा अवार्ड्स दिया जा रहा है। बंधुगण, पद्मा अवार्ड्स को लेकर यह कहना बिल्कुल उचित रहेगा कि बहुत ही योग्य व्यक्ति अदनान सामी जी हैं, ही is highly deserving, और मेरिट के आधार पर, प्रतिभा के आधार पर, गुण के आधार पर उन्हें यह अवार्ड्स दिया गया है। वो एक वोकलिस्ट भी हैं, वर्ल्ड्स फास्टेस्ट पियानिस्ट भी हैं और एक वर्ल्ड अक्लेम्ड म्यूजिकल कंपोजर भी हैं, म्यूजिक कंपोजर भी हैं और लगभग चार दशकों तक, for four decades he has been working in this field. उन्होंने 120 से अधिक गाना गाया है, सोलो कंसर्ट 40 से अधिक देशों में पूरे विश्व में किया है। आपको जान के खुशी भी होगी और आश्चर्य भी होगा कि लंदन के प्रसिद्ध वेम्बली स्टेडियम में आठ फुल हाउस कंसर्ट्स देके वो Elton John, Madonna, Michael Jackson और रोलिंग स्टोन्स के बराबरी में अपने आप को खड़े करते हैं। हिंदुस्तान के बहुत ही प्रख्यात गायिका पद्म भूषण आशा भोसले जी के साथ काम करने का उन्हें मौका मिला है। बहुत कुछ उन्होंने आशा भोसले जी से भी सीखा है। यूनिसेफ के रन फॉर लाइफ गाने का एक रिकॉर्ड बनाया था उन्होंने। आप याद करिए 2003 में जब अदनान सामी हिंदुस्तान के उस समय नागरिक नहीं थे, वो उस समय पाकिस्तान के नागरिक थे, किंतु वर्ल्ड कप क्रिकेट मैच में हिंदुस्तान के लिए आ ए ओ गाना जो बहुत ही हिट हुआ था, आपको याद होगा, उन्होंने हिंदुस्तान के लिए गाया था, हिंदुस्तान की टीम के लिए गाया था। आपको जान के यह भी खुशी होगी कि पंडित शिव कुमार शर्मा जो खुद पद्म विभूषण हैं, उनसे शिक्षा प्राप्त की है म्यूजिक की अदनान सामी ने। अदनान सामी का जन्म 15 अगस्त 1971 को लंदन में हुआ। मुख्यतः उन्होंने अपना जीवन लंदन में ही गुजारा है। उनकी माताश्री मौरीन खान भारतीय हैं और वो जम्मू की है। वो जम्मू की एक रिस्पेक्टेड मुस्लिम परिवार की बेटी हैं, Maureen Khan, Naureen Khan, N A U R W N, Naureen Khan. आज हम सवाल पूछना चाहते हैं कि क्या जम्मू कश्मीर की मुस्लिम महिलाओं के प्रति यही सम्मान है कांग्रेस पार्टी का कि अगर उनके बच्चों को पद्मश्री दिया जाता है तो आपको उससे अड़चन होती है?
अदनान सामी के पिता का नाम अरशाद सामी खान है और आज वो नहीं है। वैसे उनकी किताब three presidents and an aide, उसको पाकिस्तान में कोई पब्लिशर नहीं मिला था। उसकी पब्लिशिंग हाउस इंडिया में पेंटागन प्रेस न्यू दिल्ली की थी, पब्लिश यहां हुआ था। उनकी किताब को 2008 में आई के गुजराल साहब बतौर प्रधानमंत्री के रिलीज किया था और उस रिलीज सेरेमनी में पंजाब के तत्कालीन मुख्यमंत्री, कांग्रेस के कद्दावर नेता, वर्तमान के भी मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह मौजूद थे। ये मैं कांग्रेस के लिए कह रहा हूं। आपके बड़े नेताओं के मौजूदगी में उनकी किताब की विमोचन की गई थी 2008 में। उनके पिता का देहांत 2009 में मुंबई में हुआ, अदनान सामी के पिता का देहांत। जब पिता ने किताब रिलीज किया था भारत में तो पिता का स्टेटमेंट क्या था, अदनान सामी के पिता का statement, the friendship that I have received here in India is the reason that brought me to launch the book here. It is time we combine the ranks and forget all differences. उनके पिता का उस समय तत्कालीन भारत के प्रधानमंत्री के सामने यह कथन था। जब उनके पिता की मृत्यु हुई 2009 में मुंबई के अंदर, तो अदनान सामी ने कहा था, Indian authorities have been exceptionally cooperative and a wonderful support to me and my family in this hour of distress. I can't thank them enough. उस समय कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार बहुत मदद भी कर रही थी, किताब भी रिलीज कर रही थी, वो सब कुछ ठीक है। हमने पद्मश्री दे दिया तो बहुत खराब हो गया। बंधुगण, ये जो लिबरल्स हैं, ये जो आम आदमी पार्टी वाले हैं, ये जो कांग्रेस वाले हैं और ये, ये जो तौहीन बाग वाले हैं, ये सारे लोग आज जो सीएए के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका एक ही मकसद है कि जो पाकिस्तान के मुसलमान हैं उनके खिलाफ बहुत अन्याय हो रहा है, सीएए में उनका नाम इंक्लूडेड नहीं है। मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अदनान सामी एक मुस्लिम है, पहले पाकिस्तान के मुस्लिम थे, उन्होंने रूल्स के तहत यहां अप्लाई किया नागरिकता के लिए, भारत की सरकार ने उन्हें नागरिकता दी और उनके मेरिट के आधार पर, उनके प्रतिभा के आधार पर उन्हें पद्मा अवार्ड्स मिला। तो क्या मुश्किल है? आप तो छाती पीट पीट के रो रहे हैं कि मुसलमानों के साथ बड़ा अन्याय हो रहा है, यहां मुसलमानों के साथ न्याय हो रहा है तो आपको मुश्किल हो रहा है। इससे एक सवाल उठता है कि ये लिबरल्स, ये जो आम आदमी पार्टी वाले और जो कांग्रेस वाले हैं और ये तौहीन बाग वाले, इनको एक तरह के ही मुसलमान पसंद हैं। जो मुसलमान मोदी जी को, भारत की सरकार को, भारत की आर्मी को, भारत के सुप्रीम कोर्ट को और भारत के वर्चस्व को गाली दे, वो ठीक है, उनको नागरिकता तुरंत देना चाहिए, उनको अवार्ड भी देना चाहिए ताकि बाद में वो अवार्ड वापसी करते रहें। और जो देश के पक्ष में बोले, जो पाकिस्तान के विरोध में बोले, उनको अवार्ड दे तो इनको दिक्कत हो जाती है। बंधुगण, जहां तक कांग्रेस पार्टी का जो बयान है कि अदनान सामी के पिता पाकिस्तान के फौज में थे, 1965 के युद्ध में भी शामिल हुए थे, मैं कुछ तथ्य यहां रखूंगा और हार्ड हिटिंग फैक्ट्स रखूंगा। ये वही कांग्रेस पार्टी है, ये वही आम आदमी पार्टी है, ये वही जेएनयू और तौहीन बाग वाले हैं जिनके लिए अफजल गुरु के बेटे का पिता से कोई संबंध नहीं होना चाहिए। अफजल गुरु का बेटा अच्छा पढ़ाई कर रहा है तो नहीं, उसके पिता का इतिहास मत देखो, बेटे को और पिता को अलग अलग करके देखो। अफजल गुरु के बेटे और पिता को अलग करके देखो, मगर अदनान सामी के पिता के साथ बेटे को जोड़ के देखो। सलमान तासीर, आपको याद होगा सलमान तासीर पाकिस्तान के कद्दावर राजनेता रहे हैं, पंजाब के गवर्नर भी रहे हैं। सलमान तासीर भारत के खिलाफ कैसे रहे हैं? पाकिस्तानी होने के बावजूद उनके बेटे के लिए ओसीआई कार्ड, उसके लिए कांग्रेस पार्टी लड़ती रही है, उसके लिए कांग्रेस पार्टी प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है। यह जानते हुए कि ओसीआई कार्ड में सलमान तासीर के बेटे ने, एक पाकिस्तानी के बेटे ने किस प्रकार से गलत इंफॉर्मेशन भरा था, उस समय ठीक है, बाप बेटे को अलग करके देखो, मगर अदनान सामी के केस में बाप बेटे को जोड़ के देखो। बुरहान वानी, बहुत सारे लिबरल्स के लिए यह बुरहान वानी पुअर हेडमास्टर का बेटा है, बहुत गरीब हेडमास्टर। आप जानते हैं किसने कहा था पुअर हेडमास्टर का बेटा? बुरहान वानी पुअर हेडमास्टर का बेटा है, मगर इसमें बाप बेटे को जोड़ के देखना है। यासीन मलिक को इंडिया की आर्मी सपोर्ट करे, इंडिया की आर्मी प्रोटेक्शन दे, यासीन मलिक जो सेपरेटिस्ट है उसमें ठीक है, मगर एक व्यक्ति जो भारत का नागरिक बना है उसको प्रतिभा के आधार पर पद्मा अवार्ड्स नहीं दिया जा सकता है। याकूब मेमन आतंकवादी के लिए तीन बजे रात को कोर्ट खुल सकता है, मगर प्रतिभावान व्यक्ति को पद्मा अवार्ड्स नहीं मिल सकता है। और सबसे बड़ी बात, यह सवाल मैं हर कांग्रेसी से पूछता हूं, आपने कहा है कि चूंकि अदनान सामी के पिताजी पाकिस्तान के फौज में थे इसलिए अदनान सामी को पद्मा अवार्ड्स नहीं मिलना चाहिए, जबकि आज अदनान सामी भारत का नागरिक है। तो हम सवाल पूछना चाहते हैं सोनिया जी, आपके पिताजी स्टीफेनो माइनो, वह भी हिटलर और मुसोलिनी के आर्मी में थे। He fought alongside Mussolini and Hitler as a fascist army. Fascist army में खुद सोनिया जी के पिता थे। क्या उसके आधार पर कांग्रेस पार्टी कहेगी कि सोनिया गांधी जी को किस प्रकार से भारत में नागरिकता दे दी गई, क्योंकि हिटलर के आर्मी में उनके पिताजी थे? तो क्या ये जो लॉजिक कांग्रेस पार्टी का है, पिता और पुत्र को जोड़ के देखना, सोनिया जी के केस में पिता और पुत्री को आपने पृथक पृथक करके अलग अलग करके देखा है कि नहीं? क्या हो सकता हो सकता है पिता उनके हिटलर के साथ हो, मगर बेटी को जोड़ के मत देखो, ठीक बात है। मगर अदनान सामी के पिता को अदनान सामी के जोड़ के देखो और प्रतिभा के आधार पर अगर पद्मा अवार्ड दे दिया जाए तो आप उन पर अटैक करो। देशद्रोहियों के लिए इकरार और अच्छे मुसलमानों के लिए इनकार। जो देशद्रोह का काम करे, यासीन मलिक, याकूब मेमन, अफजल गुरु, बुरहान वानी, इन सब के लिए इकरार, और जो अच्छे काम करके आगे बढ़े उन सब के लिए इनकार, यह कैसी बात है? 2013 में कांग्रेस पार्टी के लीडर्स ने बहुत प्रेज किया था, प्रशंसा की थी अदनान सामी की। 2005 में ताजमहल के जब 350 साल कंप्लीट हुए थे, जो सेलिब्रेशन हुआ था, कांग्रेस की सरकार ने उस समय अदनान सामी को बुलाया था।
बहुत बड़े परफॉर्मेंस के लिए हरिप्रसाद चौरासिया और आबिदा परवीन के साथ वो स्टेज साझा किए थे। उस स्टेज में मुलायम सिंह यादव भी मौजूद थे और छह तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर जो पूर्व के थे वो मौजूद थे, पीवी नरसिम्हा राव जी मौजूद थे। 2008 में नौशाद म्यूजिक अवार्ड से कांग्रेस पार्टी ने उन्हें नवाजा था। कांग्रेस पार्टी की तरफ से के रोसैया जो आंध्र प्रदेश के फाइनेंस मिनिस्टर थे और एमओएस माइंस केंद्र के टी सुब्बिरामी रेड्डी ये मौजूद थे, इन्होंने अवार्ड दिया था नौशाद रेड्डी। उस समय तो वो पाकिस्तान के सिटीजन थे, उस समय आपने नौशाद म्यूजिक अवार्ड दिया वो ठीक है, अब पद्मा अवार्ड दिया तो गलत है। 2011 में दिग्विजय सिंह ने कहा India should continue to allow residency of Sami. 2013 में पी चिदम्बरम कहते हैं Sami deserves an Indian citizenship, why shouldn't the government give him what he deserves. 2011, 2008, 2013 उस समय कांग्रेस पार्टी कह रही थी इनको आप सिटीजनशिप भी दीजिए, अवार्ड्स भी दीजिए, मगर 2020 में यह सब कुछ खराब हो गया। मैं तो आज भगवान से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं, तेरी ऊंची शान है भगवान, तेरी ऊंची शान है भगवान, मेरी अर्जी मान ले भगवान, तू है सब कुछ जानने वाला, मैं हूं तेरा मानने वाला, कैसे कैसों को दिया है, ऐसे वैसों को दिया है, कांग्रेस की सोच थोड़ी सी लिफ्ट करा दे, सद्बुद्धि को उनको जरा गिफ्ट करा दे। कांग्रेस को आज सद्बुद्धि की आवश्यकता है और थोड़ी सी उनकी सोच को लिफ्ट कराने की आवश्यकता है। मुझे लगता है भगवान इस बात को सुनेंगे।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।